हेलो दोस्तों, मैं सरोज आप सभी का बहुत बहुत स्वागत करती हूँ मेरे किचन में। आज मैं आप सबके लिए लेकर आई हूँ बच्चों का पसंदीदा चॉकलेट मिल्क शेक की रेसिपी। ये पीने में बहुत ही टेस्टी होता है। इसे हम घर पे बनाएंगे बहुत ही आसान तरीके से, तो आप इसे ज़रूर ट्राई करें। तो चलिए इसे बनाना स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले हम ग्राइंडिंग जार लेंगे, इसमें हम डालेंगे दो चम्मच आइसक्रीम, चॉकलेट आइसक्रीम है, दो चम्मच चीनी, अपन मीठे के हिसाब से डाल सकते हैं। ध्यान रहे चॉकलेट भी मीठा होगा, हमारा आइसक्रीम भी। इसमें दो चम्मच डालेंगे हम कोको पाउडर। अगर कोको पाउडर नहीं है तो इसके जगह आप चॉकलेट सिरप या कोई भी चॉकलेट डाल सकते हैं। थोड़े से आइस क्यूब डाल देंगे। एक गिलास डालेंगे इसमें हम ठंडा दूध। दूध को उबाल कर मैंने फ्रिज में रख दिया था, एकदम ठंडा हो चुका है। अब इसको हम ग्राइंड कर लेंगे। ये देखिए मैंने ग्राइंड कर लिया है। यहाँ पे हमारा ठंडा ठंडा चॉकलेट मिल्क शेक बन के तैयार है। तो गिलास में इसे हम ठंडा ठंडा सर्व करेंगे। चॉकलेट सिरप इसको हम गिलास को थोड़ा सा गार्निश कर लेंगे, जिसे दिखने में ये दुकान जैसा लगे। कुछ नहीं करना है, गिलास के साइड साइड हम किनारों पर गिराते जाएंगे, अपने आप ही डिज़ाइन बन के तैयार हो जाएगा, जैसे कि आप देख सकते हैं। ये देखिए मैंने डाल दिया है। अब अपने हम आइसक्रीम भी डालेंगे एक चम्मच। इसमें डालेंगे अपना हम चॉकलेट मिल्क शेक। ठंडा ठंडा हमारे यहाँ पर चॉकलेट मिल्क शेक बन के तैयार है, तो आप इसे सर्व कीजिए। वैसे तो इसे ये बच्चों को बहुत ही पसंद आता है, लेकिन आजकल ये बड़ों को भी बहुत ही पसंद आता है, क्योंकि पीने में बहुत ही टेस्टी होता है। तो थोड़ा सा चॉकलेट सिरप डालकर हम गार्निश कर लेंगे, जिसे दिखने में अच्छा लगे। तो सर्व कीजिए आप। ये देखिए पीने में बहुत ही टेस्टी लगता है, तो आप इसे ज़रूर ट्राई करें। तो चलिए अब हम बनाएंगे अपना ओरियो बिस्किट मिल्क शेक। तो सबसे पहले हम बिस्किट लेंगे। तो यहाँ मैंने छः बिस्किट लिया है, तोड़ करके हम ग्राइंडिंग जार में डाल देंगे। ये ओरियो बिस्कुट है, आप कोई भी चॉकलेट बिस्कुट ले सकते हैं। यहाँ मैंने बिस्कुट को तोड़ के डाल दिया है। साथ ही में डालेंगे हम वेनिला आइसक्रीम दो चम्मच, इससे बहुत ही बढ़िया टेस्ट आता है मिल्क शेक में। दो चम्मच हम चीनी डाल देंगे। ध्यान रहे बिस्किट भी मीठा होता है, तो उस हिसाब से आप डालें। एक गिलास डाल देंगे इसमें हम ठंडा दूध। इसे मैंने फ्रिज में रखा था, दूध ठंडा है। एक गिलास मैंने दूध डाल दिया है। साथ ही में डाल देंगे हम थोड़े से आइस क्यूब। डालने के बाद इसको हम ग्राइंड कर लेंगे।
यहाँ मैंने ग्राइंड कर लिया है। तो हमारे यहाँ पे ओरियो बिस्किट मिल्क शेक बन के तैयार है। आप देख सकते हैं ये पीने में बहुत ही टेस्टी लगता है। तो गिलास को हम गार्निश कर लेंगे वैसे ही जैसे मैंने दूसरी गिलास को किया। ये देखिए, चॉकलेट सिरप डालने से गिलास थोड़ा दिखने में अच्छा लगता है। अब इसे हम ठंडा ठंडा सर्व करेंगे। थोड़े से हम इस पर बिस्किट डाल देंगे तोड़कर गार्निश के लिए, जिसे दिखने में अच्छा लगे। हमारे यहाँ पे ओरियो बिस्किट मिल्क शेक बन के तैयार है। तो आप इसे ज़रूर ट्राई करें, आप सभी को बहुत ही पसंद आएगा। और ट्राई करने के बाद अगर आपको मेरा वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें और चैनल को सब्सक्राइब करना तो बिल्कुल ना भूलें। साथ ही में घंटी का बटन दबाते जाएं ताकि जब भी मेरा नया वीडियो आए सबसे पहले आपके पास पहुंचे। तो दोस्तों, अगर आपको कोई भी ऐसी रेसिपी चाहिए तो मुझे कमेंट बॉक्स में बताएं, मैं कोशिश करूंगी शेयर करने के लिए। तो मिलते हैं फिर से एक नई रेसिपी के साथ, तब तक के लिए बाय दोस्तों।